दिसंबर माह खत्म होने को है, ऐसे में ठंड ने भी अपने तेवर दिखाना शुरू कर दिए हैं। ठंड ने जबलपुर सहित पूरे प्रदेश को चपेट में लिया है। हिमालय से आ रही बर्फीली हवाओं के चलते ठंड का एहसास अचानक ही बढ़ गया है। हालांकि दिन में ठंड से जरूर लोगों को कुछ राहत मिलती है, लेकिन रात में पारा सात से आठ डिग्री पहुंच रहा है। ऐसे में लोग गर्म कपड़े और अलाव के सहारे रहते हैं। बीते 24 घंटे में जबलपुर के न्यूनतम तापमान में तीन डिग्री की गिरावट देखी गई है। मौसम विभाग के मुताबिक आने वाले दिनों में ठंड और तेज असर दिखाएगी। हिमालय से आ रही बर्फीली हवाओं के कारण रात का पारा सात से आठ डिग्री तक पहुंच गया है। ठंड से बचने लोग आग का सहारा ले रहे हैं। ठंड का असर बढ़ने के साथ ही खुले आसमान के नीचे और फुटपाथ पर रहने वाले लोगों की परेशानी बढ़ गई है। नगर निगम की तरफ से अभी अलाव की जो व्यवस्था की गई है वह नाकाफी है। गरीबों के लिए जो रेन बसेरा बने हुए हैं वह अभी अभी तक नहीं खोले गए हैं। मौसम विभाग के मुताबिक एक नया पश्चिमी विक्षोभ भी दस्तक दे रहा है। माना जा रहा है कि संभवतः बाईस दिसंबर के बाद इसका असर देखने को मिल सकता है। पश्चिमी विक्षोभ के कारण आसमान में बादल छाए रहेंगे और जैसे ही बादल हटते हैं तो एक बार फिर कड़ाके की ठंड पड़ेगी। बहरहाल अभी दो दिन और ठंड का असर इसी तरह से देखने को मिलेगा। जबलपुर निवासी शेख इरफान बताते हैं कि दो दिन से कड़ाके की ठंड पड़ रही है। आलम यह है कि ठंड से खून जम जाए। स्थानीय लोगों की मांग है कि ठंड से बचने के लिए लकड़ी की व्यवस्था करें। खुले आसमान और फुटपाथ में रहने वाले गरीबों पर भी सरकार ध्यान दे और उनके लिए कंबल की व्यवस्था करे। शेख इरफान ने बताया कि ठंड से बचने के लिए हम लोग स्वयं लकड़ियां खरीद के ला रहे हैं। जबलपुर से वाजिद खान की रिपोर्ट।
आलम है ठंड का और क्या चाहते हैं आप लोग?
यह ठंड तो यहाँ पे बहुत आज बहुत ज़्यादा ठंड है और खून जमा देने वाली ठंड है। मैं प्रशासन से चाहते हैं कि लकड़ी और अलाव अलाव का इंतज़ाम करें और गरीब लोगों के लिए कंबल अम्बल की भी व्यवस्था करें। कई गरीब हमारे यहाँ के पड़े रहते हैं रोड में और उनके लिए अलाव लकड़ी का इंतज़ाम करें। आइए लकड़ी खरीद के लाएँ चार सौ रुपये की।
आपका नाम?
मेरा नाम शेख इरफान।